अगर आप लोगों को भी नूडल्स पसंद है तो आप एक बार इस नूडल्स का ज़रूर ट्राई करें। तो आज हमने यहाँ पे Korean spicy hot and spicy noodles को ट्राई किया है और इसका यहाँ पे इस तरीके का एक पैकेट आता है और इस पैकेट के जो कॉस्ट है वो फिफ्टी रुपीज़ है। हमने यहाँ पर किमची फ्लेवर लिया है, इसके अंदर दो पैकेट्स निकले थे, एक के अंदर था टेस्ट मेकर और दूसरे में था यहाँ पे स्पाइसी ऑयल। तो सबसे पहले यहाँ पे जो हमारी नूडल्स निकली थी पैक के अंदर, उसको यहाँ पे हमें बॉईल करना है। तो यहाँ पे जब भी आप कोरियन नूडल्स बनाते हैं तो सबसे पहले नूडल्स को बॉईल करना यहाँ पे ज़रूरी है। तो सबसे पहले हम इसको बॉईल कर लेंगे हाई फ्लेम पे और तब तक बॉईल करेंगे जब तक नूडल्स अच्छे से खिली खिली ना हो जाए। नूडल्स यहाँ पे बॉईल हो चुकी है तो इसके अंदर टेस्ट मेकर को ऐड करेंगे और एडिशनल हम कोई भी मसाले यहाँ पे ऐड नहीं करेंगे क्योंकि बहुत ही स्पाइसी होती है। इसके बाद में यहाँ पे जो ऑयल निकला था वो भी हमने ऐड कर दिया है और अच्छे से अभी हमें इसे बस मिक्स करना है। अब मिक्स कर देंगे और आप देख सकते हैं इसका कलर एकदम से कितना रेड हो गया है, क्योंकि जो इसके अंदर जो ऑयल मिला था वो थोड़ा रेडिश कलर का वहाँ पे था। तो यहाँ पे इस तरीके से हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और जो हमारी कोरियन नूडल्स है उसको अब हम यहाँ पे दो मिनट लो फ्लेम पे यहाँ पे पकाएँगे। अब यहाँ पे जो इसकी फ्लेम है हमने लो कर दिया है और आप देख सकते हैं इसमें बॉईल बिल्कुल आ चुका है। नूडल्स बन के तैयार है, हमने इसको अलग बाउल के अंदर निकाल लिया है और नूडल्स बहुत ही ज़्यादा स्पाइसी बनी थी, ये बहुत ही टेस्टी लगती है। अगर आपने अब तक कोरियन नूडल्स को ट्राई नहीं किया है तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो इसी के साथ में आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अगर आपने ये वेज नूडल्स नहीं खाई है तो आप वेज नूडल्स को यहाँ पे खा सकते हैं। तो आज की recipe hot and spicy Korean kimchi noodles की रेसिपी कैसी लगी वो आप मुझे ज़रूर बताएँ कमेंट सेक्शन के अंदर। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल पर नए हो तो आप सब्सक्राइब करें और आप मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और आपको वीडियो कैसी लगी वो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। साथ में आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं इंस्टाग्राम पे, मेरी इंस्टाग्राम की आईडी है madhukirasoi और आप मुझे यूट्यूब पर भी सब्सक्राइब करें madhukirasoi।